Hello everyone, welcome to Educating Young Minds. I am Manisha Parihar और इस वीडियो में हम कवर करेंगे Class 7 science NCERT के chapter number 11 TRANSPORTATION in animals and plants का पार्ट 2। इस चैप्टर को हम तीन पार्ट्स में कवर करेंगे। इससे पहले पार्ट 1 भी बन चुका है। अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा है तो पहले पार्ट 1 देखिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये है हमारा पार्ट 2। पार्ट 2 देखने के बाद आपको पार्ट 3 भी जरूर देखना है, ओके? तो पार्ट 1 में हमने समझा था कि TRANSPORTATION क्या होती है, कैसे हमारी बॉडी में डिफरेंट सब्सटेंसेस जो हैं वो एक जगह से दूसरी जगह में ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं और इसमें कौन सा सिस्टम इन्वॉल्व है, सर्कुलेटरी सिस्टम। फिर हमने समझा कि सर्कुलेटरी सिस्टम के तीन कंपोनेंट्स हैं, blood, blood vessels and heart. Blood के बारे में हम पढ़ चुके हैं, इस पार्ट में हम पढ़ेंगे blood vessels एंड heart के बारे में, ओके? तो चलिए सबसे पहले पढ़ते हैं blood vessels के बारे में। मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ blood vessels क्या हैं। Blood vessels ये पाइप लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स जिनके बीच में से हमारा Blood फ्लो करता है। चलिए तो blood vessels के बारे में डिटेल में समझते हैं। ओके, तो ये जो blood vessels हैं, जो हमने कहा कि पाइप्स जैसी हैं, ट्यूब्स जैसी हैं, जिसके अंदर से हमारा Blood जो है वो फ्लो कर रहा है, बह रहा है, उसके भी तीन टाइप्स है, आर्टरीज है, वेन्स है और कैपिलरीज है। देखिए इन तीनों के अंदर से आपका Blood ही फ्लो कर रहा है, लेकिन तीनों के फंक्शंस अलग-अलग हैं। चलिए देख लेते हैं। ओके, तो अभी तक हमने क्या समझा था? हमने समझा था कि जब हम ऑक्सीजन को इनहेल करते हैं, यानी कि जब हम सांस लेते हैं तो हम ऑक्सीजन को अंदर करते हैं, राइट? ऑक्सीजन जाती है हमारे लंग्स तक, आपके दोनों लंग्स में जाएगी आपकी ऑक्सीजन। उसके बाद क्या होता है, लंग्स से ये जो ऑक्सीजन है ये जाती है हमारे heart तक, हमारे heart तक ऑक्सीजन पहुंच गई। अब उसके बाद heart से जाएगी ये ऑक्सीजन हमारी बॉडी के हर एक सेल तक, क्योंकि हमें पता है रेस्पिरेशन की प्रोसेस यानी फूड से एनर्जी बनाने की प्रोसेस के लिए ज़रूरी है ऑक्सीजन। इसलिए हमारा heart जो है वो ऑक्सीजन को हमारे heart से हर एक सेल तक भेजेगा। अब देखिए यहाँ से आपको ये पाइप्स दिख रही हैं, तो ये जो काम है ये कौन सी वाली पाइप कर रही है? ये काम कर रही है हमारी आर्टरी। क्या काम कर रही है? ऑक्सीजन रिच Blood, या फिर आप कह लीजिए ऑक्सीजनेटेड Blood, ऐसा Blood जिसमें ऑक्सीजन है उसको लेकर जा रही है हमारे हाथ से हमारी बॉडी के हर एक सेल तक। कौन? आर्टरी। अब आप याद कैसे रखेंगे? देखिए अगर आपको ऐसे ही याद रह रहा है तो वेल एंड गुड, लेकिन अगर आप याद नहीं रख पा रहे हैं तो आर्टरी के बारे में आप याद रख लीजिए। आर्टरी क्या है? आर्टरी है आपकी उड़ीसा हाई कोर्ट, OHC। अब इससे आपको कैसे याद रहेगा?
ओ मतलब ऑक्सीजन, यानी आर्टरी लेकर जा रही है ऑक्सीजन रिच Blood, ऐसा Blood जिसमें ऑक्सीजन है। कहां से कहां लेकर जा रही है? आपके heart से ले जा रही है आपके सेल्स तक, ठीक है। ओ एच सी याद रहेगा, ऑक्सीजन रिच Blood को ले जा रही है आपके heart से आपके सेल तक। कौन? आर्टरी। आर्टरी क्या है? आर्टरी उड़ीसा हाई कोर्ट है। ऑलराइट, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके, तो आर्टरी के बारे में हम देख लेते हैं। तो arteries carry oxygen rich blood, अभी मैंने आपको कहा उड़ीसा हाई कोर्ट से आप याद रख सकते हैं। O H C oxygen rich blood को कैरी कर रही है कहां से कहां तक? हमारे हाथ से हमारी बॉडी के हर एक पार्ट तक, या फिर आप कह लीजिए हमारी हर एक सेल तक। अब देखिए ये जो यहाँ रेड कलर की या पिंकिश कलर की जो आपको दिख रही है ये है आर्टरीज। अब ये आपको बाहर से नहीं दिखती, जिस तरह से वेन्स आपको बाहर से दिख जाती हैं, आपको नसें दिखती हैं अपनी ग्रीनिश ब्लूइश कलर की, आप अपनी रिस्ट पर देख पाते हैं, अपनी फिंगर्स पर देख पाते हैं, वो है आपकी वेन्स। लेकिन आर्टरीज जो है वो आपकी स्किन में अंदर डीप हैं, उसको आप बाहर से नहीं देख सकते, ठीक है। Arteries lie deep under our skin and hence can not be seen easily. अब आर्टरीज के अंदर से जो Blood फ्लो करता है जिसमें ऑक्सीजन है वो बहुत ही हाई स्पीड में और हाई प्रेशर में फ्लो करता है, इसलिए आर्टरीज की जो वॉल्स है, इन पाइप्स की जो वॉल्स है वो काफ़ी थिक है और इलास्टिक है। आप ऐसा कह लीजिए कि जैसे ये वाली जो आर्टरी है वो स्ट्रॉन्ग है। क्यों? क्योंकि Blood इसमें से काफ़ी रैपिड स्पीड में और हाई प्रेशर में फ्लो करता है, इसलिए इसकी वॉल्स कैसी है? थिक है, इलास्टिक है। ओके, ये याद हो गया आर्टरी के बारे में। एक और तरह से आप याद रख सकते हैं, आर्टरी से आप अवे याद रख लीजिए, A for artery and A for away, यानी आर्टरी हमेशा Blood को ले जाती है अवे फ्रॉम heart, यानी heart से दूर। heart से दूर ले गई तो कहाँ ले जाएगी? सेल्स में ही ले जाएगी, राइट। सो आर्टरी जो है वो हमारे ऑक्सीजनेटेड Blood को ले जाती है हमारे heart से हमारी बॉडी के सेल्स में, away from the heart. Okay, अब दूसरी इंपॉर्टेंट बात देखते हैं। अब हमको पता है कि जब रेस्पिरेशन हो जाती है तो हमारी बॉडी के सेल्स में क्या बनता है? कार्बन डाइऑक्साइड बनता है। अब देखिए हमारी बॉडी के सेल्स में कार्बन डाइऑक्साइड भर चुका है। अब हमें एक और पाइप चाहिए जो इन सेल्स से, हमारी बॉडी के हर एक सेल से कार्बन डाइऑक्साइड को इकट्ठा करे और heart तक ले जाए। उसके बाद क्या होगा? heart से वो कार्बन डाइऑक्साइड जाएगी लंग्स में, और लंग्स से कैसे जाएगी? जब आप सांस बाहर लेंगे तो आपका लंग्स जो है उसको बाहर फेंक देगा, राइट। जब आप एक्सहेल करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर चली जाएगी। ओके, तो कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood को हमारी बॉडी के सेल से heart तक ले जाने का काम कौन करेगा? ये काम करती है वेन्स। इस बार ये वाली पाइप काम में लगेगी। जैसे आर्टरी जो है वो क्या करती है? heart से सेल्स तक ले जाएगी ऑक्सीजनेटेड Blood को, यानी ऐसा Blood जिसमें ऑक्सीजन है। इसके ऑपोजिट वेन्स क्या करेंगी? वेन्स जो हैं बॉडी सेल्स से कार्बन डाइऑक्साइड को इकट्ठा करेंगी और ले जाएंगी आपके heart तक। अब देखिए वेन्स को आप कैसे याद रख सकते हैं। वी जो है वो वेन्स है और डब्ल्यू क्या है? डब्ल्यू से होता है वेस्ट। वी से डब्ल्यू याद रख लीजिए कि वेन्स जो हैं वो वेस्ट मटेरियल को लेकर जाती हैं। अब वेस्ट क्या है? ऑक्सीजन तो वेस्ट नहीं है, ऑक्सीजन तो नेसेसरी है हमारे सर्वाइवल के लिए। वेस्ट है हमारी कार्बन डाइऑक्साइड, यानी वेन्स क्या लेकर जाती हैं? कार्बन डाइऑक्साइड लेकर जाती हैं। कहाँ से कहाँ ले जाती हैं? लॉजिकल है, कार्बन डाइऑक्साइड हमारे सेल्स में बन रही है जब रेस्पिरेशन की प्रोसेस हो रही है, फूड का ब्रेकडाउन हो रहा है, तो जो वेन्स है वो उसे कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर जाएंगी सेल्स से हमारे heart तक। ओके, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो वेन्स के बारे में देख लेते हैं। Veins carry carbon dioxide rich blood कहाँ से? All parts of the body से बैक टू heart. अब ये जो हैं ये लेस डीप होती हैं than arteries and can be easily seen. आप वेन्स को आसानी से देख सकते हैं, आप अपनी नसें देख सकते हैं, ब्लूइश ग्रीन कलर की आपको रिस्ट पे दिखती हैं, अपनी फिंगर्स पे दिखती हैं, राइट। ये हैं आपकी वेन्स। अब इनकी वॉल जो होती है वो काफ़ी थिन होती है, पतली होती है। जैसे मैंने कहा आर्टरी की वॉल जो होती है वो थिक होती है, मोटी होती है, लेकिन वेन्स की वॉल पतली सी होती है। क्यों? क्योंकि Blood इसके थ्रू ना बहुत ही लो प्रेशर में फ्लो करता है। अब जब Blood ज़्यादा प्रेशर ही नहीं बनाता तो मोटी पाइप की ज़रूरत क्या है? आर्टरी में क्या होता है, Blood जो है वो बहुत ज़्यादा हाई प्रेशर से और हाई स्पीड से फ्लो कर रहा है, तो भाई मोटी पाइप चाहिए वरना पाइप फट भी सकती है। इसके अलावा जो हमारी वेन्स है ना उसमें वॉल्व्स भी प्रेजेंट होती है। वॉल्व्स यानी कि आप देखिए अगर ये आपकी वेन है और ये मान लीजिए यहाँ से आपके इधर वाले जो सेल्स हैं वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर जा रही है आपके heart तक, तो ये जा रही है इस तरह से, इसके पास क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड है, लेकिन जगह जगह में आपकी वेन्स में इस तरह के वॉल्व्स हैं। ये वॉल्व्स किस लिए हैं? ताकि आपका जो Blood है वो सिर्फ एक ही डायरेक्शन में फ्लो करे, यानी सेल से heart तक जाए, ये जो Blood है वो पीछे की तरफ ना हट जाए। ऐसा मान लीजिए डोर्स हैं जगह जगह जो एक ही तरफ को खुलते हैं कि भाई आप सेल से सिर्फ heart तक जा सकते हो, heart से सेल की तरफ, पीछे की तरफ फ्लो नहीं कर सकते। वेन्स के बारे में याद कैसे रखना है? वी से रखना है याद वेस्ट, डब्ल्यू वेस्ट कैरी करती हैं, यानी कार्बन डाइऑक्साइड को कैरी करती है, कहां से कहां, cells to heart. Okay, let's move forward. Okay, तो तीसरी पाइप के बारे में बात कर लेते हैं जो है कैपिलरीज। आर्टरीज के बारे में हमने पढ़ लिया, वेन्स के बारे में पढ़ लिया, अब बात करते हैं कैपिलरीज की। अब देखिए कैपिलरीज जो हैं वो बहुत ही छोटी टाइनी blood vessels हैं, ये आर्टरीज और वेन्स को कनेक्ट करती हैं। यहाँ देखिए इस तरह की होती है कैपिलरी, मान लीजिए ये आपकी आर्टरी है और ये आपकी वेन है, तो उसे जो है कनेक्ट कर रही है आपकी कैपिलरी। इसकी वॉल भी बहुत ज़्यादा पतली होती है, वेरी थिन वॉल्स। कैपिलरीज का मेन फंक्शन क्या है? The primary function of capillaries is exchange of material between blood and the body cells. यहाँ पर आकर मटेरियल का एक्सचेंज होता है Blood और बॉडी सेल्स के बीच में। देखिए ऐसे समझते हैं। अब देखिए हाथ से मान लीजिए यहाँ आया ऑक्सीजनेटेड Blood, यानी ऐसा Blood जिसमें ऑक्सीजन है। अब यहाँ है कैपिलरीज, ठीक है। अब इस Blood के पास क्या है? इस Blood के पास है ऑक्सीजन, राइट। ये जो Blood यहाँ से आ रहा है इसके पास है ऑक्सीजन। अब क्या होगा, कैपिलरीज की जो वॉल होती है वो बहुत ही ज्यादा थिन होती है। मैंने आपको पहले भी कहा वेरी थिन वॉल्स। अब यहाँ पर क्या होगा, इस वॉल से ऑक्सीजन जो है वो बाहर आ जाएगी और सेल्स में चली जाएगी। मान लीजिए ये हैं आपके बॉडी सेल्स, कैपिलरीज में आकर एक्सचेंज हो रहा है। आप देख रहे हैं ऑक्सीजन जो है वो सेल्स में चली गई और यहीं पर क्या होगा, सेल से कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो वापस कैपिलरीज में जाएँगे और उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood को वेन्स ले जाएँगी heart तक। सो बेसिकली आपको ये याद रखना है कि कैपिलरीज में जाकर ही ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज हो रहा है। किसके बीच में? Blood के बीच में और बॉडी सेल्स के बीच में। यहीं जाकर आपका Blood जो है, कैपिलरीज में जाकर आपका Blood जो है जिसके अंदर ऑक्सीजन है वो उस ऑक्सीजन को दे देगा सेल्स को, और आपके सेल्स जिसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड है उसको ले लेगा आपका Blood. कहां पर? कैपिलरीज में। तो कैपिलरीज का क्या काम है? एक्सचेंज ऑफ मटेरियल करती हैं। और किसको कनेक्ट कर रही हैं? आर्टरीज और वेन्स को कनेक्ट कर रही हैं। ओके, तो आर्टरीज के बारे में पढ़ लिया, वेन्स के बारे में पढ़ लिया, कैपिलरीज के बारे में पढ़ लिया। आर्टरीज और वेन्स के बीच में डिफरेंस भी देख लेते हैं। देखिए सबसे पहले आर्टरी का नाम आते ही आपके दिमाग में क्या आना चाहिए? उड़ीसा हाई कोर्ट। तो उससे आपको याद आ जाएगा कि ओ स्टैंड्स फॉर ऑक्सीजन, यानी आर्टरी हमेशा कैरी करती है ऑक्सीजन रिच Blood. कहां से कहां तक? हाई कोर्ट, एच सी, यानी heart से आपकी बॉडी के सेल्स तक। इतना याद रहेगा। ओके, अब वेन्स के बारे में देखते हैं। वेन्स को याद करते ही आपके दिमाग में आना चाहिए वेस्ट, डब्ल्यू। अब वेस्ट क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड, यानी वेन्स क्या कैरी करती हैं? वेन्स कैरी करती हैं कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood. कहां से कहां तक? हमारी बॉडी के सेल्स से heart तक। याद रखना आसान है, क्यों? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड हमारी बॉडी के सेल्स में बनती है, उसे heart तक ले जाना है ताकि heart जो है वो उसे लंग्स को दे सके और लंग्स जो है बोले कि जाओ कार्बन डाइऑक्साइड बाय बाय, अब तुम बाहर जाओ, यू आर वेस्ट प्रोडक्ट, मेरी बॉडी को तुम्हारी जरूरत फिलहाल नहीं है। ओके, अब आर्टरीज के बारे में हमने क्या पढ़ा था? हमने पढ़ा था कि आर्टरीज के अंदर जो Blood फ्लो करता है वो हाई प्रेशर से करता है।
अब हाई प्रेशर से करता है तो वहाँ की पाइप्स भी स्ट्रांग होती है, यानी उनकी वॉल्स कैसी होती हैं, थिक होती हैं। अब यही चीज वेन्स में क्या था, वेन्स में ब्लड फ्लो करता है लो प्रेशर से, इसलिए उनकी वॉल्स भी कैसी हैं, थिन वॉल्स है। वेन्स की जो ये जो पाइप्स हैं, ये वॉल्स जो हैं इसकी वो थिन है। ओके, इसके बाद मैंने आपको क्या बताया था कि वेन्स में क्योंकि लो प्रेशर से ब्लड चलता है तो वहां वॉल्स प्रेजेंट होती हैं, ऐसे ऐसे वॉल्स हैं, डोर्स है, ताकि ब्लड जो है वो एक ही डायरेक्शन में फ्लो कर पाए। लेकिन आर्टरीज में वॉल्स नहीं होती। एक और डिफरेंस हमें पता है, वेन्स को हम देख सकते हैं, वो लेस डीप हैं, कैन बी इजीली सीन, लेकिन हमारी आर्टरीज जो हैं वो काफी डीप हैं हमारी स्किन के अंदर, इसलिए हम उन्हें देख नहीं सकते। तो ये डिफरेंस क्लियर हो गए। अब देखिए इसमें एक एक्सेप्शन है जो आपको याद रखनी है। मैंने आपको कहा कि आर्टरीज जो हैं आपको याद रखना है उड़ीसा हाई कोर्ट है, यानी कि ऑक्सीजन रिच ब्लड को कैरी करती हैं। लेकिन एक आर्टरी ऐसी भी है जो कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड को कैरी करती है, उसको हम कहते हैं पल्मोनरी आर्टरी। जो पल्मोनरी आर्टरी है वो कैरी करती है कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड को heart से लंग्स तक। और उसी तरह से ये एक एक्सेप्शन है, आपको याद रखनी है। जो वेन्स है, मैंने कहा वेन से क्या याद आना चाहिए, वेस्ट मटेरियल यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड। तो वेन्स हमेशा क्या कैरी करती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड। लेकिन जो पल्मोनरी वेन है वो उसके ऑपोजिट करेगी, यानी कि हमेशा अगर कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड करती है तो पल्मोनरी वेन कैरी करेगी ऑक्सीजन रिच ब्लड। याद रहेगा? देखो मैंने क्या कहा कि आर्टरी हमेशा तो कैरी करती है ऑक्सीजन रिच ब्लड, लेकिन जो पल्मोनरी आर्टरी है वो कैरी करती है कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड। उसी तरह से वेन्स हमेशा कैरी करती है कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड, लेकिन जो पल्मोनरी वेन है वो कैरी करती है ऑक्सीजन रिच ब्लड। इस डायग्राम में देखिए आप समझ जाएंगे। अब देखिए ये हैं हमारे लंग्स। ओके, अब लंग्स से heart तक, लंग्स से heart तक जाएगा हमारा ऑक्सीजन रिच ब्लड, तभी तो वो उसको आगे हमारे बॉडी सेल्स में भेजेगा। तो लंग्स से heart तक जो ऑक्सीजन रिच ब्लड जाता है उसे लेकर जाती है हमारी पल्मोनरी वेन। वैसे तो ऑक्सीजन रिच ब्लड को हमेशा आर्टरी लेके जाती है। आप देखिए heart से बॉडी सेल्स तक कौन ले जा रहा है, आर्टरी ले जा रही है। लेकिन लंग से heart तक जो ऑक्सीजन रिच ब्लड जाता है उसे लेकर जाती है हमारी पल्मोनरी वेन। उसी तरह से जब आपके बॉडी सेल से कार्बन डाइऑक्साइड आ गई आपके heart तक, अब heart से जाएगी लंग्स में। कार्बन डाइऑक्साइड को यूजुअली कौन लेकर जाता है? वेस्ट को कौन ले जाता है? वेन ले जाती है। लेकिन heart से लंग्स तक कार्बन डाइऑक्साइड को कौन ले जाएगा? Pulmonary artery. देखो यही एक एक्सेप्शन है, अदरवाइज हमेशा एक ही चीज होगी कि आर्टरीज हमेशा ऑक्सीजन रिच Blood कैरी करती हैं और वेन्स हमेशा कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood को कैरी करती हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सर्कुलेटरी सिस्टम में हमने Blood के बारे में पढ़ लिया, Blood के कंपोनेंट्स पढ़ लिए, क्या-क्या कंपोनेंट्स थे। प्लाज्मा है जो लिक्विड है, सॉलिड्स क्या-क्या थे, red blood cells, white blood cells और प्लेटलेट्स, राइट। उसी तरह से blood vessels, पाइप्स कितनी तरह की हैं? तीन तरह की है, आर्टरीज है, वेन्स है और कैपिलरीज हैं। अब हम बात करेंगे heart की, सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गन सर्कुलेटरी सिस्टम का। चलिए तो अब हम पढ़ेंगे हमारे heart के बारे में, यानी हमारे दिल के बारे में। Heart is an organ which beats continuously. जब तक हम जिंदा रहेंगे हमारा heart जो है वो कॉन्टिन्यूसली बीट करता रहेगा। heart कहाँ लोकेटेड है? heart लोकेटेड है हमारी चेस्ट कैविटी में, यहाँ जैसे लोकेटेड है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये थोड़ा सा टिल्टेड है, थोड़ा झुका हुआ है इस तरफ को। आप ध्यान से देखिए, इसका जो लोअर एंड है वो थोड़ा झुका हुआ है लेफ्ट साइड को। अब heart का काम क्या होता है, मैं पहले भी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ कि heart एक पंप की तरह काम करता है, वो Blood को पुश करता है, Blood को धक्का मारता है और Blood जब घूमेगा बॉडी में तो अपने साथ सब्सटेंसेस लेकर जाएगा। तो heart का कितना इंपॉर्टेंट फंक्शन है, वो एक पंप की तरह काम कर रहा है, कहीं से Blood को खींच रहा है और किसी तरफ को उसको पुश कर रहा है। अब जो हमारा heart है उसके फोर चेम्बर्स होते हैं। जो ऊपर वाले दो चेम्बर्स हैं, ये वाले और ये वाला, इसको हम कहेंगे एट्रियम, और जो नीचे वाले दो चेम्बर्स हैं उन्हें हम कहते हैं वेंट्रिकल। तो जो इस साइड है वो हो गया लेफ्ट एट्रियम, और जो इस तरफ हुआ यानी राइट साइड की तरफ हुआ वो हो गया राइट एट्रियम। हाँ, ये आपका राइट साइड है, लेकिन जो इंसान यहाँ खड़ा है हम उसके heart की बात कर रहे हैं, तो उसका ये साइड क्या हुई, उसकी लेफ्ट साइड हुई। तो जो उसकी लेफ्ट साइड वाला अपर चेम्बर है वो हुआ लेफ्ट एट्रियम और ये वाला हुआ राइट एट्रियम। और जो नीचे वाले चेम्बर्स हैं उनको हम कहते हैं वेंट्रिकल। तो ये हुआ लेफ्ट वेंट्रिकल और ये हुआ राइट वेंट्रिकल। अब heart के फोर चेम्बर्स के नाम याद रहेंगे, बहुत सिंपल है। ऊपर वालों को एट्रियम कहते हैं तो लेफ्ट और राइट एट्रियम, और नीचे वाले वेंट्रिकल हैं तो लेफ्ट और राइट वेंट्रिकल। अब देखिए अभी तक हमें क्या पता है, हमें पता है कि हम ऑक्सीजन को इनहेल करते हैं। अब ऑक्सीजन को अंदर लेते हैं और ऑक्सीजन पहुंच जाती है हमारे लंग्स तक। अब लंग्स से heart तक पहुंचाने का काम करती है हमारी पल्मोनरी वेन, और heart से बॉडी के हर एक सेल तक लेकर जाती है हमारी आर्टरी और कैपिलरीज में जाकर एक्सचेंज हो जाता है ऑक्सीजन का और कार्बन डाइऑक्साइड का, राइट? ये हमें पता है। लेकिन हमें ये नहीं पता कि Blood जो है वो heart में किस तरह से फ्लो करता है। अब यही हम थोड़ा डिटेल में देखेंगे कि हमारे heart के अंदर Blood किस तरह से फ्लो करता है। तो इमेजिन करिए कि हमारी बॉडी में रेस्पिरेशन हो चुकी है, हमें एनर्जी मिल गई है, लेकिन रेस्पिरेशन में प्रोड्यूस होती है कार्बन डाइऑक्साइड जो एक वेस्ट प्रोडक्ट है। अब हम उसे अपनी बॉडी से बाहर निकालना चाहते हैं, तो हमारा Blood क्या करेगा, हमारी बॉडी के सेल से कार्बन डाइऑक्साइड को इकट्ठा करेगा और लेकर आएगा हमारे heart तक। अब अगर आपको याद होगा तो ये वाला काम कौन सी वाली पाइप करती है, कौन सी ब्लड वेसल है जो कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood को लेकर आती है? वेन्स। यस, वेन्स जो हैं वो कैरी करती हैं वेस्ट मटेरियल यानी कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood को। अब कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood को वेन्स जो हैं वो लेकर आएंगी हमारे heart के अंदर। देखते हैं कैसे। तो ये हैं वो दो veins, superior vena cava and inferior vena cava, जो कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood को लेकर आ चुकी हैं हमारे heart के अंदर। कहाँ, कौन से चैम्बर में? सबसे पहले लेकर आएंगी राइट एट्रियम में। यहां पहुंच चुका है हमारा carbon dioxide rich blood. Right atrium से ये Blood जाएगा राइट वेंट्रिकल में। आप देख सकते हैं राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में एक वॉल्व सी प्रेजेंट है, इसे हम कहते हैं ट्राइकस्पिड वॉल्व। तो राइट एट्रियम से आ गया राइट वेंट्रिकल में और राइट वेंट्रिकल से ये यहां से पल्मोनरी आर्टरी से होता हुआ चला जाएगा हमारे लंग्स में। कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood हमारे लंग्स में ही तो जाएगा ना, क्योंकि लंग्स से हम उसे रिमूव कर देंगे जब हम सांस को बाहर छोड़ेंगे। समझ में आ गया? एक और बार देखते हैं। हमारे बॉडी सेल से कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर आएंगी वेन्स। कौन सी veins? Superior vena cava and inferior vena cava, और लाकर रख देंगी राइट साइड के अपर चेंबर में, राइट एट्रियम में। फिर उसके बाद ये Blood जाएगा राइट वेंट्रिकल में और राइट वेंट्रिकल से ये पल्मोनरी आर्टरी से होता हुआ पहुंच जाएगा हमारे लंग्स में। नाउ इफ यू रिमेंबर, मैंने आपको बताया था कि वेन्स कैरी करती हैं कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood, कहां से? बॉडी सेल से heart तक। लेकिन एक एक्सेप्शन भी बताई थी कि heart से लंग्स तक कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood को ले जाती है एक आर्टरी। आर्टरी वैसे यूजुअली कौन सा Blood कैरी करती है? ऑक्सीजन रिच। लेकिन जब heart से लंग्स तक कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood को ले जाना होता है तो वो ले जाती है पल्मोनरी आर्टरी। इस एक्सेप्शन के बारे में हमने पढ़ा था, राइट? अब यहाँ देख लीजिए, heart से कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood को लंग्स तक कौन ले जा रहा है? एक आर्टरी ले जा रही है, पल्मोनरी आर्टरी। चलिए, ये तो हो गई जब कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood जो है वो आएगा heart के अंदर। अब बात करते हैं कि लंग्स से आया ऑक्सीजन रिच Blood. आपने सांस ली, ऑक्सीजन आपके लंग्स तक आई। अब देखते हैं कि लंग्स से ये ऑक्सीजन जो है वो किस तरह से हमारी बॉडी सेल्स तक पहुंचेगी। तो लंग्स से oxygen rich blood pulmonary vein के थ्रू आएगा हमारे लेफ्ट एट्रियम में। लेफ्ट एट्रियम के बाद ये Blood जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल में। लेफ्ट वेंट्रिकल से ये Blood इस तरह से यहाँ से आयोटा से होता हुआ चला जाएगा हमारी बॉडी के डिफरेंट सेल्स में। तो जो ऑक्सीजन रिच Blood है वो ये वाला पाथ फॉलो करता है, पहले लेफ्ट एट्रियम, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल से आयोटा से होते हुए चला जाएगा हमारी बॉडी के सेल्स में। यहाँ पर भी लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में जो वॉल्व प्रेजेंट है उसको हम मिट्रल वॉल्व भी बोलते हैं और बाइकस्पिड वॉल्व भी बोलते हैं। चलिए एक और बार देख लेते हैं। इमेजिन करिए ये है हमारे लंग्स, ये है हमारे heart के चार chambers, left atrium, right atrium, left ventricle and right ventricle. और ये मान लीजिए ये है हमारे बॉडी सेल्स। सबसे पहले देखते हैं कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में। अब कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood किस साइड आएगा, पहले तो आपको ये याद रखना है। कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood आएगा राइट साइड। कहाँ से आएगा? बॉडी सेल से आएगा। बॉडी सेल में ही तो कार्बन डाइऑक्साइड बन रही है ना रेस्पिरेशन के दौरान। तो बॉडी सेल से कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood आएगा राइट साइड में। सबसे पहले जाता है ऊपर वाले चेंबर में, फिर आता है नीचे वाले चेंबर में। तो बॉडी सेल से कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood चला गया राइट एट्रियम में, राइट एट्रियम से जाएगा राइट वेंट्रिकल में, और ultimately carbon dioxide rich blood को कहाँ जाना है? लंग्स तक जाना है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर फेंकना है ना हमने लंग्स से। तो ये चले गए लंग्स से बाहर हमारी कार्बन डाइऑक्साइड, याद रहेगा। अब हम ऑक्सीजन रिच Blood का पाथ देखते हैं। जब आपने सांस अंदर ली, इनहेल किया, तो उसमें आपको ऑक्सीजन मिल गई, ऑक्सीजन पहुंच गई आपके लंग्स तक। अब ऑक्सीजन को जाना कहाँ है? आपके बॉडी सेल्स तक जाना है। कौन सी तरफ जाएगी? लेफ्ट तरफ जाएगी आपके heart के। तो सबसे पहले ऊपर वाले चेंबर में जाएगी, तो सबसे पहले गई लेफ्ट एट्रियम में, लेफ्ट एट्रियम से गई लेफ्ट वेंट्रिकल में, और लेफ्ट वेंट्रिकल से चली गई आपके बॉडी सेल्स तक। ओके, याद रहेगा। अब देखिए यहाँ पर भी वही लिखा है, जो कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood है वो सुपीरियर वीना कावा और इंफीरियर वीना कावा से आएगा राइट साइड की तरफ। पहले जाएगा राइट एट्रियम में, फिर जाएगा राइट वेंट्रिकल में। इन दोनों के बीच की वॉल्व को कहते हैं ट्राइकस्पिड वॉल्व, और उसके बाद पल्मोनरी आर्टरी से बाहर चला जाएगा हमारे लंग्स तक। उसी तरह से अगर हम ऑक्सीजन रिच Blood की बात करें तो वो आएगा पल्मोनरी वेन से लेफ्ट एट्रियम में, लेफ्ट एट्रियम से जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल में, और लेफ्ट वेंट्रिकल से आयोटा के थ्रू चला जाएगा हमारी बॉडी के डिफरेंट सेल्स में।
इन दोनों के बीच की जो वॉल प्रेजेंट है उसको बाइकस्पिड वॉल भी बोलते हैं और मिट्रल वॉल भी बोलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके, अब अगर आपने ऑब्जर्व किया होगा तो हमारे heart के अंदर ऑक्सीजन रिच Blood भी जा रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood भी जा रहा है। तो ऐसा तो नहीं हो जाता कि ऑक्सीजन रिच Blood और कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood आपस में मिक्स हो जाते हों? ऐसा नहीं होता, क्योंकि heart के चेम्बर्स के बीच में पार्टीशन है और इस पार्टीशन की वजह से Blood की मिक्सिंग अप नहीं होती। ऑक्सीजन रिच Blood जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड रिच Blood से मिक्स अप नहीं होता। पार्टीशन आप ऐसा मान लीजिए जैसे एक घर में अलग-अलग रूम्स के बीच में दीवार होती है, उसी तरह से heart के चेम्बर्स के बीच में भी पार्टीशन है ताकि Blood जो है वो मिक्स ना हो सके। चलिए अब बात करते हैं heart बीट की, यानी आपके दिल की धड़कन की। अब दिल क्यों धड़कता है? क्योंकि आपके heart के जो चेम्बर्स हैं उनकी जो वॉल है वो बनी है मसल से, और ये जो मसल्स हैं वो एक्सपैंड करती रहती हैं और कॉन्ट्रैक्ट करती रहती हैं एक रिदमिक फैशन में। रिदम यानी एक पर्टिकुलर इंटरवल के बाद, जैसे जो आपको सुनाई देती है आपकी heart बीट धक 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 लाइक that, right? तो ये एक रिदम से हो रहा है। तो यही rhythmic expansion and contraction of the heart is called as heart beat. Normally हमारा दिल जो है वो 60 टू 100 टाइम्स बीट करता है पर मिनट। जब तक आप जिंदा रहेंगे आपका heart जो है वो कॉन्टिन्यूसली बीट करता रहेगा। आप अपनी heart बीट को सुन भी सकते हैं। आप अपनी चेस्ट पे अगर लेफ्ट साइड पर अपना हाथ रखेंगे तो you can feel your heart beat. अब जब आप डॉक्टर्स के पास जाते हैं और वो आपका चेकअप करते हैं तो वो इस तरह का स्टेथोस्कोप लगाते हैं और उससे आपकी heart बीट को सुनते हैं और चेक करते हैं कि आपका heart जो है वो प्रॉपरली बीट कर रहा है कि नहीं, प्रॉपरली फंक्शन कर रहा है कि नहीं। अब ये जो पार्ट है स्टेथोस्कोप का, इसको हम कहते हैं चेस्ट पीस, और ये जो है ये है दो ईयर पीसेस जिसको डॉक्टर अपने कान में लगाता है, और ये बीच की जो होती है ये होती है एक ट्यूब। सो स्टेथोस्कोप से डॉक्टर को आइडिया लगता है about the condition of your heart. चलिए अब बात करते हैं पल्स रेट की। तो अगर आप अपनी मिडल और इंडेक्स फिंगर को इस तरह से अपने हाथ की रिस्ट पर रखेंगे तो यहाँ आपको एक मूवमेंट महसूस होती है, फील होती है, उसे हम कहते हैं pulse, and it is due to the blood flowing in the arteries. आपकी आर्टरीज में जो Blood फ्लो कर रहा है ये उसकी वजह से है, और जितनी बार ये एक मिनट में बीट होता है उसे हम कहते हैं पल्स रेट। और यूजुअली पल्स रेट कितना होता है एक पर्सन का? 72 से 80 बीट्स पर मिनट। अब ये जो पल्स रेट है क्या ये heart बीट से अलग होता है? जी नहीं, आपका जो पल्स रेट होता है और आपके जो heart बीट का रेट होता है वो इक्वल होता है, क्योंकि हर heart बीट जो है वो जनरेट करती है one pulse in the artery. यानी कि अगर आपको आपकी बॉडी का पल्स रेट पता है तो आपको पता चल जाएगा कि आपकी heart बीट का रेट क्या है। तो बेसिकली डॉक्टर्स जब इस तरह से आपको चेक करते हैं तो वो और कुछ नहीं, आपकी heart बीट चेक कर रहा है, क्योंकि आपका जो पल्स रेट है वो आपकी heart बीट के रेट के इक्वल होता है। ओके ऑलराइट, तो ये है हमारा लास्ट छोटा सा topic. Do all animals possess a circulatory system? क्या सभी एनिमल्स में सर्कुलेटरी सिस्टम होता है? नहीं। Animals like hydra and sponges do not possess a circulatory system. ये एनिमल्स वाटर में रहते हैं तो उन्हें फूड और ऑक्सीजन वाटर से ही मिलता है, उनकी बॉडी में चला जाता है, और जब वाटर उनकी बॉडी से बाहर आता है तो उसी के साथ वेस्ट प्रोडक्ट्स यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड और जो और वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं वो भी उनकी बॉडी से बाहर आ जाते हैं। ओके ओके गाइज, ये था हमारा part 2। I really hope आपको इंटरेस्टिंग लगा होगा। इसके बाद आपको पार्ट 3 जरूर देखना है। तीनों पार्ट्स को अच्छी तरह से देखिए ताकि आपका चैप्टर एकदम क्लियर हो जाए। Educating Young Minds को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.